हेलो दोस्तों, दिस इज़ शुभम और मैं आज एक नई केस स्टडी आपके सामने लेकर आया हूँ। और ये जो केस स्टडी पूछी गई थी वो 2019 में ये केस स्टडी पूछी गई थी और हम आप सबके साथ synopsis IAS के प्लेटफॉर्म पर मिले हैं। और ये जो केस स्टडी है वो UPSC, IAS और पीसीएस के एग्ज़ाम के लिए रेलेवेंट है। और जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इस कोर्स का जो मिशन है, मिशन है 120 प्लस मार्क्स अटेन करना। तो चलिए शुरुआत करते हैं और ऑल द बेस्ट। तो क्वेश्चन देखते हैं एक बार, फिर उसके बाद इसका अप्रोच देखेंगे और कैसे हम इस केस को सॉल्व करेंगे वो भी आज हम डिस्कस करेंगे। तो केस ये कहता है कि in recent times there has been increasing concern in India to develop effective civil services ethics, code of conduct, transparency, ethics and integrity system and anti corruption agencies. In views of this, इसको ध्यान में रखते हुए, ठीक है, आज ज़रूरी है कि हम स्पेसिफिक एरियाज पे फ्लो, अ, फोकस करें, ठीक है, और ताकि हम इंटीग्रिटी और ethics को सिविल सर्विसेज में इंटरनलाइज कर सकें, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि आज के परिप्रेक्ष्य में, in today's context, civil services के अंदर integrity, ethics, moral values, character और इन और उसके अलावा ऑनेस्टी, इन सब चीज़ों के ऊपर काफ़ी फोकस किया जा रहा है, ठीक है। तो इसी में तीन पार्ट में इस क्वेश्चन को, इस केस स्टडी को पूछा गया है और हमें पू-, हमें ये पूछा है कि कौन से हमें इंस्टीट्यूशनल मेजर्स अपनाने चाहिए ताकि हम इन तीन इश्यूज़ को एड्रेस कर सकें, ठीक है। इन तीन इश्यूज़ का समाधान करने के लिए हमें कौन से इंस्टीट्यूशनल मेजर्स अपनाने चाहिए। इंस्टीट्यूशनल मेजर्स का मतलब होता है जिसमें आपका देखोगे तो लॉ, लॉ बन, आ, क्या बना सकते हैं, फिर आ, उसके अलावा आप एजेंसीज़ का गठन कर सकते हैं, ठीक है, एजेंसीज़ का गठन कर सकते हैं, जैसे आप देखोगे लोकपाल हो गया, उसके अलावा सीबीआई हो गया, सीवीसी हो गया, दीज आर एजेंसीज। लॉ हो गया, prevention, prevention of corruption act, Lokpal act, ये सारे लॉज हो गए। उसके अलावा और भी, अ, रिफॉर्म कर सकते हैं जैसे ट्रेनिंग एटसेट्रा। तो ये सारी चीज़ें।
इंस्टीट्यूशनल मेजर्स के अंतर्गत आएगी। थोड़ी सी राइटिंग ख़राब है मेरी, पर hope you will be able to bear with it. तो पहला सवाल ये कह रहा है, anticipating specific threat to the ethical standards and integrity in civil services. ठीक है, तो पहला पार्ट ये कह रहा है कि हमें उन इश्यूज को ध्यान देना है जिसकी वजह से सिविल सर्विसेज के अंदर ethics और इंटीग्रिटी कॉम्प्रोमाइज़ होती है। कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से जो खतरा है सिविल सर्विसेज की इस के ethics और इंटीग्रिटी के लिए, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो खतरा है। ठीक है, तो हमें पहले तो खतरे कौन-कौन से हैं वो बताने हैं और इंस्टीट्यूशनल मेजर्स क्या अपनाने हैं ताकि उस खतरे को हम सॉल्व कर सकें। फिर दूसरा है कि एथिकल कॉम्पिटेंस, सिविल सर्वेंट्स के एथिकल कॉम्पिटेंस को इम्प्रूव करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, ठीक है, कौन से इंस्टीट्यूशनल मेजर्स अपनाने चाहिए। फिर ऐसे कौन से एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस और प्रैक्टिसेस को हमें प्रमोट करना चाहिए जिससे values of ethics and integrity हम सिविल सर्विसेज में प्रमोट कर सकें। ठीक है, तो ये तीन अलग-अलग पार्ट हैं, इसको देखते हैं कैसे करेंगे। तो बहुत सिंपल, इसका कोई स्ट्रक्चर बनाने की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि मैंने बताया था कि ये जो केस स्टडी है ये अगेन ये थोड़ी सी डिस्क्रिप्टिव है। जैसा कि दो तरीके की केस स्टडी होती है, एक होती है सिचुएशन बेस्ड और ये होती है डिस्क्रिप्टिव। तो चूँकि ये डिस्क्रिप्टिव केस स्टडी है तो इसको देखेंगे। तो सबसे पहले इसका कोई खास अलग से स्ट्रक्चर नहीं बनेगा, तीन अलग-अलग पार्ट हैं, तीनों अलग-अलग पार्ट्स को हमें जो है टारगेट करना है, हमें उसके ऊपर फोकस करना है। फिर उसके बाद सिंपल सा हमें वे फॉरवर्ड में कंक्लूजन लिखना है। ठीक है, तो इतना है। तो चलिए, तो पहले देखते हैं कि क्या थ्रेट्स हैं एथिकल स्टैंडर्ड्स। ठीक है, कौन सी ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से सिविल सर्विसेज की ethics और इंटीग्रिटी को खतरा है। तो सबसे पहला है कि poor remuneration and job satisfaction. ठीक है, सिविल सर्विसेज में आप देखेंगे कि जो सैलरी है वो कम है। ठीक है, salary is low in comparison to private sector. फिर जॉब सेटिस्फैक्शन का भी इशू कई बार आता है। ठीक है, स्पेशली अगर आप पुलिस सर्विसेज में देखेंगे तो जो जॉब की सेटिस्फैक्शन लेवल है या वर्किंग एनवायरनमेंट है काफ़ी पुअर होता है। तो एक तो ये थ्रेट है जिसकी वजह से ये सेफ्टी और पैसा सही से नहीं मिलता, ये सब सारी चीज़ें जिसकी वजह से करप्शन और ये सारी चीज़ों को बढ़ावा मिलता है। ठीक है, जब पैसा नहीं मिलेगा, घर के खर्च नहीं चलेंगे, तो अक्सर सिविल सर्वेंट्स, जब हम सिविल सर्विसेज की बात करते हैं तो हम सिर्फ हायर ऑफिसर्स को ही नहीं देखेंगे, जो लोअर लेवल पूरा, जिसमें आपका क्लर्क से लेके एक पुलिस कांस्टेबल से लेके सुपरिटेंडेंट से लेके डीजीपी तक आता है, ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम अपने आंसर को लिखेंगे। तो जॉब सेटिस्फैक्शन नहीं है, जॉब में जो सैलरी है वो भी काफ़ी कम है। पॉलिटिकल प्रेशर, पॉलिटिकल इंटरफे या पॉलिटिकल इंटरफेरेंस भी लिख सकते हैं। ठीक है, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस।
ये भी एक मेजर फैक्टर है। फिर caste and other kind of affiliation, ठीक है, कई बार सिविल सर्वेंट्स जो है इंस्टेड ऑफ फंक्शनिंग इम्पार्शियलिटी, ठीक है, इम्पार्शियल होने के बजाय कास्ट और दूसरे तरीके के एफिलिएशन को ज़्यादा तवज्जो देते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे मान लीजिए कि आप सिविल सर्व, आप अक्सर यूपी में मैंने देखा है कि अगर आप मान लीजिए कि मोटरसाइकिल से जा रहे हैं, ठीक है, अगर आप मोटरसाइकिल से जा रहे हैं और एक कांस्टेबल ने आपको पकड़ लिया, ठीक है, तो आप उसको अपना नाम बताते हैं और अगर आपका नाम, आपका जो कास्ट है वो कांस्टेबल के साथ मैच कर जाता है तो कांस्टेबल कई बार आपको छोड़ भी देता है, ठीक है, अक्सर आपने देखा होगा। सेम वे अगर आप देखेंगे कि जब हरियाणा में जाट एजिटेशन हुआ था, ठीक है, जाट एजिटेशन, तो उस जाट एजिटेशन को प्रोब करने के लिए प्रकाश सिंह कमेटी बनाई गई थी, ठीक है, प्रकाश सिंह। तो प्रकाश सिंह कमेटी की फाइंडिंग ये थी कि जितने भी पब्लिक ऑफिसर्स थे, सिविल सर्वेंट्स थे, वो जाट एजुटेशन में उन्होंने कास्ट एफिलिएशन को ध्यान में दिया, यानी कि जितने भी जाट कम्युनिटी से बिलोंग करने वाले पुलिस ऑफिसर और सिविल सर्वेंट्स थे, उन्होंने एक तरीके से उनका सॉफ्ट कॉर्नर था, जो जितने भी वायलेटर्स थे, जितने भी दंगाई और जितने भी मॉब थी, उन मॉब के प्रति सॉफ्ट कॉर्नर था, ठीक है, जिसकी वजह से उन्होंने सही तरीके से अपना काम नहीं किया। फिर greed for creamy post and post retirement benefits, ठीक है, कई बार सिविल सर्वेंट्स गलत कामों को तवज्जो देते हैं, मिनिस्टर्स को, पॉलिटिशियंस को फेवर पहुंचाते हैं, ठीक है, पॉलिटिशियंस को फेवर पहुंचाते हैं ताकि उनको ये लगता है कि अगर हम अपने मिनिस्टर को, जिसको बोलते हैं yes minister culture, yes minister culture, ठीक है, यस मिनिस्टर कल्चर, उनको ये लगता है कि अगर वो अपने मिनिस्टर के गलत बातों को भी मानेंगे तो उसके बदले में उनको अच्छी जगहों पर पोस्टिंग मिलेगी, ठीक है। उसके अलावा रिटायर होने के बाद पोस्ट रिटायरमेंट बेनिफिट हो सकता है कि वो कहीं पर गवर्नर बना दिए जाएं, ठीक है, या समय-समय पर उन्हें किसी न किसी कमेटी या कमीशन का मेंबर या उसका चीफ बना के उनको रिटायरमेंट के बाद उनको बेनिफिट पहुंचा सकते हैं, ठीक है। या हो सकता है कि रिटायरमेंट के बाद वो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के मेंबर बन सकते हैं। ऐसे बहुत सारी पोस्ट हैं जो रिटायरमेंट के बाद सिविल सर्वेंट्स को आ, मिल जाती है और कई बार कुछ सिविल सर्वेंट्स तो रिटायरमेंट के बाद पॉलिटिकल पार्टीज़ भी ज्वाइन करते हैं, ठीक है। तो ये एक ग्रीड है। फिर उसके अलावा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है? जब भी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा बता देता हूँ। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ प्राइवेट इंटरेस्ट। जब प्राइवेट इंटरेस्ट एक तरीके से जब प्राइवेट इंटरेस्ट पब्लिक इंटरेस्ट के साथ, पब्लिक इंटरेस्ट के साथ जब इन दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होता है, जब इन दोनों के बीच में टकराव होता है, तब कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की सिचुएशन खड़ी होती है। ठीक है, तो ये कुछ पोटेंशियल सोर्सेज हैं जिसकी वजह से सिविल सर्विसेज के ethics मोरालिटी के ऊपर खतरा पहुंच सकता है। ऐसे कुछ और भी सोर्सेज हो सकते हैं, आप कमेंट सेक्शन में चाहे तो आप उसे मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। फिर इसको मिनिमाइज़ करने के लिए क्या-क्या रास्ते हैं ये अब हमें बताना है। तो सबसे पहले कि सिविल सर्विसेज बोर्ड बना सकते हैं। सिविल सर्विसेज बोर्ड बेसिकली क्या है? सिविल सर्विसेज बोर्ड कई बार सेकेंड एआरसी ने भी रेकमेंड किया है, उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने भी रेकमेंड किया है कि सिविल सर्विसेज बोर्ड बनाया जाए जो सिविल सर्वेंट्स के पे, प्रमोशन और ट्रांसफ़र की चीज़ें देखे। पे, प्रमोशन और ट्रांसफ़र। इसका बेसिक मकसद है टू डीपोलिटिसाइज ब्यूरोक्रेसी। ठीक है, अभी तक क्या है कि पे, प्रमोशन और ट्रांसफ़र पॉलिटिशियंस उसमें इंटरफेयर करते हैं, जिसकी वजह से सिविल सर्वेंट्स को वो कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं अपने वेस्टेड इंटरेस्ट के लिए। तो उसकी बजाय हम एक सिविल सर्विसेज बोर्ड बना सकते हैं which will comprise of senior senior civil servants, कुछ मेंबर उसमें जुडिशरी के भी हो सकते हैं, कुछ उसमें इलेक्टेड मिनिस्ट इलेक्टेड पॉलिटिशियन या मिनिस्टर्स भी हो सकते हैं। ये सारे उसके मेंबर्स हो सकते हैं और जो भी पे, प्रमोशन और ट्रांसफ़र का काम होगा, ठीक है, वो सिविल सर्विसेज बोर्ड देखेगी, ताकि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस को हम सिविल सर्विसेज के अंदर कम कर सकें। फिर दूसरा है परफॉर्मेंस बेस्ड पे। अभी क्या है कि हिंदुस्तान में, इसको ध्यान से देखते हैं, अभी हिंदुस्तान में क्या है, सीनियरिटी बेस्ड पे होता है। ठीक है, सीनियरिटी बेस्ड पे आपका कौन सा, जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती जाएगी, आपकी आपकी जो टोटल सर्विस की जो एज है वो बढ़ती जाएगी, तो आपकी सैलरी भी उसी अकॉर्डिंग बढ़ती है। लेकिन इससे क्या होता है कि इससे एक डिमोरलाइजिंग फैक्टर होता है उन सिविल सर्वेंट्स के लिए जो मेहनती हैं, जो काम करना चाहते हैं। तो इसकी बजाय हम क्या कर सकते हैं कि परफॉर्मेंस बेस्ड पे हम घोषित कर सकते हैं, ताकि सिविल सर्वेंट्स के परफॉर्मेंस के बेसिस पे उनका जो पे ग्रेड है वो आधारित किया जा सके। इससे फ़ायदा ये होगा कि सिविल सर्विसेज में एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस ये सिविल सर्विसेज की बढ़ेगी, और सेकंड एआरसी ने भी इसको रेकमेंड किया है। फिर दूसरा है टेन्योरियल सिक्योरिटी।
टेन्योरियल सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट है। टेन्योरियल सिक्योरिटी का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए कि एक डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, एक डिस्ट्रिक्ट है, उसमें एक मान लीजिए कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर अपॉइंट किया जाता है तो उसका कुछ टेन्योर होना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि दो साल, कि दो साल के लिए उस ज़िले में तो वो रहेगा ही रहेगा। लेकिन होता क्या है कि वो बेसिकली अगर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश में ऑन एन एवरेज एक डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का टेन्योर तीन महीने से लेके नौ महीने तक का ही होता है, ठीक है। तो जो फ्रीक्वेंट ट्रांसफ़र होते हैं, एक एक तरीके से ट्रांसफ़र को सिविल सर्वेंट्स को विक्टिमाइज़ करने के लिए, उनको परेशान करने के लिए ट्रांसफ़र को टूल के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो ये नहीं होना चाहिए, सिविल सर्वेंट्स को टेन्योरल सिक्योरिटी भी मिलनी चाहिए। तो ये कुछ थ्रेट्स को मिनिमाइज़ करने के लिए है। फिर इसके अलावा mandatory cooling period of civil servants before joining any political post retirement, ठीक है। मैंडेटरी कूलिंग पीरियड का मतलब है, जैसे मान लीजिए कि आप रिटायर हो गए 2020 में, और अक्सर ये ट्रेंड देखा जा रहा है कि जैसे ही रिटायर हुए, ठीक है, जुलाई में रिटायर हुए, अगस्त में पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर ली। तो ये नहीं होना चाहिए, एक कुछ कूलिंग पीरियड होना चाहिए, जैसे दो साल का, कि 2020 में अगर एक सिविल सर्वेंट रिटायर हो रहा है तो 2022 में जाकर वो कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर सकता है, उससे पहले वो कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं नहीं ज्वाइन कर सकता है, ना ही कोई इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर सकता है। तो ये मैंडेटरी कूलिंग पीरियड भी हम इंट्रोड्यूस कर सकते हैं ताकि इससे हम डीपोलिटिसाइज कर सकते हैं, डीपोलिटिसाइज कर सकते हैं सिविल सर्विसेज को, ठीक है। फिर लेटरल एंट्री के प्रावधान को भी हम इंक्लूड कर सकते हैं। लेटरल एंट्री क्या होती है? लेटरल एंट्री का मतलब है कि सपोज़ मान लीजिए कि हिंदुस्तान में भी क्या है कि मान लीजिए कि फाइनेंस सेक्रेटरी है, फाइनेंस सेक्रेटरी अगर रिटायर होगा तो क्या होगा, जो एडिशनल फाइनेंस सेक्रेटरी है, एडिशनल फाइनेंस सेक्रेटरी प्रमोट होकर फाइनेंस सेक्रेटरी बनता है। इसकी बजाय हम हो सकता है कि प्राइवेट सेक्टर से भी एक इंडिपेंडेंट एग्ज़ाम कराएं और प्राइवेट सेक्टर से भी कोई भी उस एग्ज़ाम के लिए, फाइनेंस सेक्रेटरी के पोस्ट के लिए कोई भी अपना एग्ज़ाम दे सकता है और जो भी एग्ज़ाम क्लियर करेगा वो फाइनेंस सेक्रेटरी अपॉइंट हो सकता है। इस प्रोसेस को लेटरल एंट्री कहते हैं, ठीक है। तो ये प्रावधान भी ला सकते हैं। हालांकि लेटरल एंट्री का पूरा एक अलग से टॉपिक है, लेटरल एंट्री क्या है, उसके फ़ायदे नुकसान क्या है, तो वो बाद में डिस्कस करेंगे, फ़िलहाल इतना ही समझ लीजिए। फिर provisions like Lokpal, CVC, prevention of corruption act, इनको और ज़्यादा मजबूत बनाया जा सकता है ताकि हम ईमानदार और सिविल सर्वेंट्स को हम उनकी रक्षा कर सकें और डिसऑनेस्ट सिविल सर्वेंट्स को हम सज़ा दिला सकें। फिर अब दूसरा, ये तो हो गया पहला पार्ट। अब दूसरा सवाल पूछ रहा है कि कौन से हम ऐसे रास्ते अख्तियार कर सकते हैं ताकि हम सिविल सर्वेंट्स के अंदर एथिकल कॉम्पिटेंस को बढ़ा सकें, ठीक है। तो एथिकल कॉम्पिटेंस को बढ़ाने के लिए हम लिखेंगे पहला तो तरीका ये है कि कौटिल्य का यहाँ पर आप एग्जाम्पल दे सकते हैं। कौटिल्य ने ये कहा था, <clears throat> कौटिल्य सिंपल ये कहते हैं कि recruitment is most important aspect of any administration. Recruitment मतलब कि जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है। कौटिल्य का कहना है कि अगर मान लीजिए हम गलत लोगों को ही, चोर उचक्कों को ही अगर हम सिविल सर्विसेज में भर्ती कर लेंगे तो चोर उचक्कों वाली प्रवृत्ति के लोगों को आप कितना भी ट्रेनिंग दे लें, कितनी भी देशभक्ति की भावना, कितना भी उनके अंदर जन सेवा की भावना का आप संचार करने की कोशिश करें, कितना भी उनके अंदर अच्छाई डालने की कोशिश करें, वो नहीं सही हो सकता है। ठीक है, इसलिए ज़रूरत है कि हम ऐसे सिविल सर्वेंट्स का हम चुनाव कर सकें जिनके अंदर अच्छाई हो। Those civil servants which have ethical bent of mind. ठीक है, इसलिए हमें ज़रूरी है कि सिलेक्शन प्रोसेस को हम इम्प्रूव करें। इसमें जैसे कि एग्जांपल में हम थोड़ा सा लिख सकते हैं ethics का paper, ठीक है, ethics का paper इंक्लूड करना, ठीक है। फिर इंटरव्यू में पर्सनालिटी टेस्ट में, पर्सनालिटी टेस्ट में हम बिहेवियरल टेस्ट भी डाल सकते हैं, behavioural and situational test, situational. उसके अलावा साइकोलॉजिकल टेस्ट भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके के जो टेस्ट हैं हम इंटरव्यू में डाल सकते हैं। इंटरव्यू फैक्चुअल नॉलेज बेस्ड ना हो के इन जो सॉफ्ट स्किल होती है उनके बेसिस पे हम लोगों का चुनाव कर सकते हैं। तो पहला तो ये हो गया। फिर उसके अलावा दूसरा जो रिफॉर्म हम कर सकते हैं, कैच देम यंग वाली पॉलिसी हम अडॉप्ट कर सकते हैं। कैच देम यंग का मतलब है, मैकले ने ये फ्रेज़ दिया था कैच देम यंग। मैकले का कहना था कि जितने कम से कम एज में अगर हम सिविल सर्वेंट्स को रिक्रूट करें और उनको हम एडमिनिस्ट्रेटिव कल्चर में उनको ट्रेनिंग दे के नर्चर करें, तब जाके हम एक अच्छे सिविल सर्वेंट्स का चुनाव कर सकते हैं। ठीक है, युगा अलग कमेटी ने तो यहाँ तक कहा है कि जो लोग पाँच पाँच छः छः टर्म दे दे देते हैं उनके अंदर की जो अच्छाई है वो मर जाती है और दुनिया के प्रति जो है उनका जो अच्छाई ख़त्म हो जाती है और उनके अंदर जो है दुनिया के प्रति फिर बुराई वाला भाव आ जाता है। पाँच पाँच छः छः टर्म दे के वो इतने फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं बत्तीस साल तीस साल की उम्र तक कि उनके अंदर जो एक यंग माइंड का एक जो एक इनोसेंट जो इंटीग्रिटी होती है, ठीक है, जो बचपन में हम अच्छाई हमारे अंदर होती है वो ख़त्म हो जाती है। दुनिया और समाज के ठोकरे खा खा कर हमारे अंदर भी बुराइयों का जो है समावेश हो जाता है। ठीक है, समावेश मतलब इंक्लूजन, इनकलकेशन। ठीक है, तो ये है कि कैच देम यंग वाली पॉलिसी हम अडॉप्ट कर सकते हैं। दूसरा है ट्रेनिंग मॉड्यूल जो सिविल सर्विसेज की ट्रेनिंग होती है सिविल सर्वेंट्स की, उस ट्रेनिंग मॉड्यूल में हम जो है ethics और मोरालिटी का फैक्टर हम डाल सकते हैं, साइकोलॉजिकल ट्रेनिंग की बात कर सकते हैं, सेंसिटिविटी ट्रेनिंग की बात कर सकते हैं, फिर उसके अलावा ऑन द जॉब ट्रेनिंग की बात कर सकते हैं, फिर उसके अलावा योगा, मेडिटेशन और स्पिरिचुअलिटी हम उनके अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। फिर उसके अलावा कोड ऑफ ethics और कोड ऑफ, यहाँ पे कोड ऑफ ethics ना हो के कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए। कोड ऑफ कंडक्ट और code of ethics civil servants के लिए बनाया जाना चाहिए, ताकि सिविल सर्वेंट्स के लिए क्या सही है, सिविल सर्वेंट्स को किस तरीके से काम करना चाहिए, किस तरीके से व्यवहार करना चाहिए, ये पहले से ही हम कोडिफाई कर सकें। फिर उसके अलावा जब सिविल सर्वेंट्स का परफॉर्मेंस अप्रेजल होता है, परफॉर्मेंस अप्रेजल मतलब जब उनकी कामकाज के तरीके का की जांच जब होती है, समझ रहे हैं, हर साल उनका परफॉर्मेंस अप्रेजल होता है, उनका कामकाज का तरीका, उसके एनालिसिस होती है, उसके बेसिस पे उनको ट्रांसफ़र करना है, प्रमोट करना है, डिमोट करना है, ये सारे फैसले लिए जाते हैं। तो परफॉर्मेंस अप्रेजल के अंदर हमें सिविल सर्वेंट्स के बिहेवियर, कैरेक्टर और उनकी उनकी अच्छाई, उनकी मोरालिटी, उनकी ethics, इसको भी स्थान देना चाहिए। ये भी एक क्राइटेरिया होना चाहिए। और कोई सिविल सर्वेंट्स काम करने में बहुत तेज़ है, उसके स्किल्स बहुत अच्छे हैं, उसकी नॉलेज बहुत अच्छी है, लेकिन फिर भी अगर उसका कैरेक्टर सही नहीं है, अगर वो उसके अंदर चोर उचक्के और डाकू वाली प्रवृत्ति है, तो उसको परफॉर्मेंस में कम मार्क्स दिए जाने चाहिए। उसका जो बोनस है या उसका जो प्रमोशन है उसको विथहोल्ड किया जा सकता है। ठीक है, तो ये हो गया। फिर एक और पॉइंट लिख सकते हैं कि strict punishment for wicked and protection of protection of honest. तो इसको दंड नीति कहा गया है। कौटिल्य ने दंड नीति का नाम दिया है। कौटिल्य के अनुसार दंड नीति एक राजा का जो सबसे बड़ा फर्ज होता है वो होता है कि अच्छे के साथ अच्छा और बुरे के साथ बुरा, इसको दंड नीति कहते हैं। और वही राजा, कौटिल्य के अनुसार वही राजा अच्छा है जो अच्छाई के साथ, अच्छे के साथ अच्छा व्यवहार और बुरे के साथ बुरे से बुरा व्यवहार करता है। ठीक है, इस समाज में कौटिल्य आगे कहते हैं कि समाज में धर्म की स्थापना तभी हो सकती है जब अच्छे के साथ अच्छा और बुरे के साथ बुरा हो सकता होगा। तो इससे सिविल सर्विसेज के अंदर भी ये ज़रूरी है। लेकिन होता क्या है सिविल सर्वेंट के सिविल सर्विसेज के अंदर आजकल क्या हो रहा है कि जो लोग चोर और बेईमान लोग हैं उनको अच्छी पोस्ट मिलती है, अच्छे जगह पे ट्रांसफ़र होता है उनका अच्छे ओहदे पे, और उनको पूरी राजनीतिक उनको पावर काफ़ी ज़्यादा होती है। जो ईमानदार लोग होते हैं उनको हाशिए पे रख दिया जाता है, उनको मार्जिनलाइज कर दिया जाता है, उनको विक्टिमाइज़ किया जाता है। तो इससे क्या होता है कि बाकी के जो लोग हैं, बाकी के सिविल सर्वेंट्स देखते हैं तो वो कहते हैं कि यार अच्छाई का कोई फ़ायदा जब है नहीं तो हम भी फिर अच्छाई का ढोंग क्यों करें। अच्छे रहने से जब जब प्रताड़ना ही मिल रही है, जब विक्टिमाइज ही किया जा रहा है, तो अच्छाई का कोई फ़ायदा नहीं है। तो इंस्टेड ऑफ रिमेनिंग अच्छा, it is better to be बुरा।
ठीक है, तो ये, ये गलत है, इसको चेंज करके हमें कौटिल्य के दंड नीति का, जो दंड नीति को अपनाया जाना चाहिए। फिर तीसरा है developing administrative process and practices which promote ethical values and integrity in civil services. तो कौन से एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस और प्रैक्टिसेस हम अडॉप्ट कर सकते हैं जिससे सिविल सर्विसेज के अंदर एथिकल वैल्यूज़ और इंटीग्रिटी हम ला सकें। तो सबसे पहले पहला तो चेंज ये कर सकते हैं कि सिविल सर्विसेज के अंदर रिटन ऑर्डर को मैंडेटरी कर दिया जाए। रिटन ऑर्डर को मैंडेटरी करने का मतलब है कि नेता no oral orders by any leader, by any political leader, no oral order, ठीक है, no oral order, only written order. इससे क्या होगा, आप समझ सकते हैं, एंटिसिपेट कर सकते हैं, इससे क्या होगा कि कोई भी नेता गलत आदेश देने से बचेगा, कोई भी मिनिस्टर अपने सिविल सर्वेंट को, अपने सेक्रेटरी को गलत आदेश देने से बचेगा, क्योंकि रिटन ऑर्डर्स का रिकॉर्ड होता है। बाद में अगर जांच में ये बात सामने आएगी तो उस मिनिस्टर के ऊपर कार्रवाई हो सकती है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसी चीज़ को ध्यान में देते हुए 2014 के अपने फैसले में ये कहा है कि ओरल ऑर्डर्स नहीं होंगे, सिर्फ रिटन ऑर्डर को ही सिविल सर्वेंट को मानना है, ठीक है। दूसरा है फाइल नोटिंग को भी आरटीआई के अंदर डाल दिया जाना चाहिए। फाइल नोटिंग क्या होती है, एक जो भी सेक्रेटरी होता है, ठीक है, उसके पास कोई भी फाइल आती है तो उस पर, जैसे मान लीजिए ये फाइल है, कोई भी मान लीजिए कि प्रोजेक्ट है, तो उस पर अपनी वो कुछ कमेंट्स लिखता है, ठीक है। मान लीजिए कि कोई भी जहाज़ खरीदने की डील है, ठीक है, मान लीजिए कि फ्रांस से हमें हमें डसॉल्ट रफाल खरीदना है, तो वो जो डील होगी क्यों ही क्यों ही रफाल ही क्यों खरीदा जाए, दूसरे क्यों लॉकहीड मार्टिन का अमेरिकन कोई जहाज़ क्यों ना खरीदा जाए, तो उसके ऊपर एक सिविल सर्वेंट, एक जो डिफेंस सेक्रेटरी होगा, अपनी कमेंट्स लिखता है, इसको फाइल नोटिंग कहते हैं। तो इस फाइल नोटिंग को भी आरटीआई के एम्बिट में डाला जाना चाहिए ताकि सिविल सर्वेंट पूरी ऑब्जेक्टिविटी, पूरी ट्रांसपेरेंसी और पूरे विश्वास के साथ अपने फैसले ले सके, ठीक है। फिर सिंगल विंडो क्लियरेंस का मॉडल भी है। सिंगल विंडो क्लियरेंस आप सबको पता ही होगा क्या होता है सिंगल विंडो क्लियरेंस, ठीक है। Single window clearance model in India, ये लखीना करके एक, I think his name was Arvind Lakhina, he was IAS officer. तो उन्होंने अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट में ये मॉडल इंट्रोड्यूस किया था जिसको हम लखीना मॉडल कहते हैं। लखीना मॉडल, अरविंद लखीना नाम था उनका, ठीक है। तो ये मॉडल इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। फिर सिटीजन चार्टर को सिटीजन चार्टर को भी इम्प्रूव कर सकते हैं सर्वोत्तम मॉडल के अनुसार। सिटीजन चार्टर क्या होता है ये गवर्नेंस के टॉपिक में आप पढ़िएगा, ठीक है। तो ये कुछ चेंजेस हम कर सकते हैं। उसके अलावा <clears throat> ये सॉरी ये ये रिपीट हो गया। फिर इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि बापू। बापू क्या है? बायोमेट्रिक जो होता है कि फिंगरप्रिंट से आप किसी को भी बेनिफिशरी को पीडीएस आप अलॉट कर सकें, उसको बापू स्कीम का बापू बोला गया है। उसके अलावा जैम ट्रिनिटी, जनधन आधार और मोबाइल, फिर डीबीटी यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, ई क्रांति। तो आईसीटी का इस्तेमाल सिविल सर्विसेज में किया जाना चाहिए ताकि एडमिनिस्ट्रेटिव जो डिस्क्रिशन है उसको ख़त्म किया जा सके। ठीक है, अभी क्या होता है कि आप मान लीजिए कि आप आरटीओ जाते हैं तो आपको आपको अपना काम कराने के लिए बाबू को पैसे खिलाने होते हैं, आप अपनी फ़ाइल को आगे करने के लिए आपको पैसे खिलाने होते हैं। तो इसकी जगह पे अगर हम ऑनलाइन चीज़ों को कर दें तो उससे फ़ायदा ये होगा कि हमें जो बाप, जो वो वहाँ पे क्लर्क बैठा हुआ है उसका जो डिस्क्रिशन है, ठीक है, उसका डिस्क्रिशन ख़त्म हो जाएगा। आप ऑनलाइन अपने एप्लीकेशन दायर कर सकते हैं। आपको एप्लीकेशन को फॉरवर्ड करने के लिए उस बाबू के हाथ को हाथ में पैसे रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ से भी करप्शन कम किया जा सकता है। फिर पावर को डिसेंट्रलाइज करना ज़रूरी है and devolving power towards people. जितना ज़्यादा पावर जनता के पास होगी, जिसमें लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की अगर हम बात करते हैं, उतना ही ज़्यादा करप्शन कम होगा। ठीक है, फिर उसके अलावा जैसे कि अभी कोरोना के क्राइसिस में आप देख सकते हैं कि अभी मैं अपने होम टाउन आया तो बहुत सारी न्यूज़ ऐसी आ रही है कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को बहुत सारी पावर दे दी है और बहुत सारा पैसा कोरोना के लिए आया है और सैनिटाइज़र और मास्क बनाने के लिए जो सारा पैसा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर खा के बैठ गया है। ये क्यों हुआ? क्योंकि आपने पावर को डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के अंदर सेंट्रलाइज कर दी है। इंस्टेड की सबसे ज़्यादा फ़ायदा ये होता कि हम जो पैसा है, जो रिसोर्सेज है, वो हम पंचायतों को दे पाते, वो हम म्यूनिसिपैलिटीज़ को दे पाते, ठीक है, और उसमें पूरी ट्रांसपेरेंसी रखते, तो ये जो करप्शन वाला जो एंगल है वो हम उसको मिनिमाइज़ कर सकते थे। तो decentralisation of power is also important in order to increase integrity and ethics in civil services. फिर ट्रांसपेरेंसी, एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस में ट्रांसपेरेंसी होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और ट्रांसपेरेंसी कैसे आएगी? आरटीआई से, ठीक है। आरटीआई के माध्यम से ट्रांसपेरेंसी आ सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल कोरोना के लिए कितने पैसे आए, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को कितने पैसे आए, कौन कितना पैसा कहाँ पे खर्च किया गया, कितना मास्क बनाने में खर्च हुआ, एक मास्क कितने रुपए का पड़ा, ये सारी चीज़ें अगर अगर जनता को मौजूद होगी, ये सारी इन्फॉर्मेशन अगर जनता के पास होगी, तो यहाँ पर करप्शन कम करने का जो चांस है वो काफ़ी ज़्यादा मिनिमाइज़ हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक ये हो गए आ, कुछ प्रोसेसेस। इसमें और भी बहुत सारे एंगल्स हैं जो आप लिख सकते हैं ताकि हम जिससे जिसके माध्यम से हम सिविल सर्विसेज के अंदर ethics और इंटीग्रिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। फिर कंक्लूजन कैसे लिखना है, जैसा कि मैंने बताया था, तो कंक्लूजन थोड़ा सा ऐसे आ, आ, इस लैंग्वेज में लिखना है which gives sense of satisfaction, which gives a sense of completion. तो इसको लिखेंगे with the dawn of aspirational society and welfare state, role of administration has increased manifold. And जैसे जैसे एडमिनिस्ट्रेशन का रोल बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे करप्शन के चांसेस भी बढ़ते जा रहे हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम सिविल सर्वेंट्स के मोरल फाइबर को इम्प्रूव करें, यानी उनके कैरेक्टर को डेवलप करें, और उसके साथ साथ हम ऐसे इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर्स की को भी मजबूत करें। ठीक है, सिर्फ कैरेक्टर को ही मजबूत करने से काम नहीं चलेगा, हमें इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर्स भी बनाने होंगे। हमें लोकपाल बनाना होगा, हमें अच्छे कानून प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट को मजबूत करना होगा, हमें जांच एजेंसियों को मजबूत करना होगा, उनको ज़्यादा ऑटोनॉमी और इंडिपेंडेंस देनी होगी, तभी जाकर we can ensure probity in governance and effective provision of public service delivery. ठीक है, तो इन शब्दों के साथ हम अपने, आ, अपना जो पूरा केस है उसको कंप्लीट कर सकते हैं।